तो प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आप सभी का आपके प्यारे से यूट्यूब चैनल SUBJECT STUDY के इस लेटेस्ट वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। तो प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो में class 12th के बच्चों का यूपीएमएसपी से निकाला गया ऑफिशियल पेपर जो कि इस वीडियो में पूरी दिखाएंगे। आप जो है ये मैंने सॉल्व नहीं किया है, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप पूरे पेपर्स का स्क्रीनशॉट हम दिखाएंगे, स्क्रीनशॉट लेकर पूरे पेपर्स को आप तैयार कर लेना है और एग्ज़ाम में जाके लिख देना है। साथ ही साथ आपको अगले वीडियो में इसका भी पूरा चैप्टर 1 के जो भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है वो भी बताएंगे, ठीक है। अगर आप इसको तैयार करके जाते हो तो इसमें से लगभग अप्रॉक्स 30% क्वेश्चन इसी में से आएंगे। कितने? 30%। तो जो बच्चे इसे पढ़कर जाएंगे अच्छा खासा नंबर पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। सभी लोग इस वीडियो को लाइक कर दें और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे अपने फ्रेंड सर्किल में ज़रूर शेयर करें। <coughs> देखिए प्यारे बच्चों, राष्ट्रवाद के जन्म का कारण है। तो राष्ट्रवाद के जन्म का कारण क्या होता है? उपनिवेशवाद होता है या जातिवाद होता है या सांप्रदायवाद होता है या आधुनिकता होता है, ठीक। तो ये राष्ट्रवाद के जन्म का कारण आप बताएंगे कमेंट बॉक्स में। फिर अगला देखिए, 2011 की जनगणना के आधार पर भारत की साक्षरता दर है, ठीक, कितना है? बहत्तर दशमलव चार जीरो परसेंट, सड़सठ दशमलव सात परसेंट, चौहत्तर दशमलव जीरो चार परसेंट और अठहत्तर दशमलव आठ परसेंट। अगला है, भारत में आयु वर्ग संरचना को कितने भागों में विभाजित किया गया? तो भारत में दोस्तों आयु वर्ग संरचना को जो है 4 भागों में या 3 भागों में या 2 भागों में या 1 भागों में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सामाजिक संस्था का उदाहरण नहीं है? समसमूह विवाह, नातेदारी या परिवार, ठीक है ना। अगला है, अन्यथा सक्षम वर्ग की विषमता एवं बहिष्कार के लिए जिम्मेदार है समजातिक व्यवस्था व दृष्टिकोण, उनकी किस्मत, उनकी अपनी स्थिति, उनका वर्ग भेद, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षेत्रवाद के प्रबल होने के कारण बताइए। तो क्षेत्रवाद के प्रबल होने का कारण क्या है? भाषाई प्रेम, असंतुलित आर्थिक विकास, सामाजिक अन्याय, पिछड़ापन, उपयुक्त सभी, या प्रभुजात की अवधारणा किसने दिया? एम एन निवासन या श्री एस धुरिये या राधा कृष्णन या डी पी मुखर्जी ने।
अगला दोस्तों, भारत संविधान का तिहत्तरवां संविधान संशोधन संबंधित है केंद्रीय शासन व्यवस्था या राज्य शासन व्यवस्था या पंचायती राज व्यवस्था या इसमें से कोई नहीं। बहुत ही कम समय में आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन दिखाना चाहेंगे और जितने भी क्वेश्चन दिखा रहे हैं प्यारे बच्चों, इन सारे क्वेश्चन को आपको तैयार करके जाना है अगर एग्जाम में अच्छा नंबर पाना है तो। इसको पढ़ लो और दो तीन वीडियो हम बता देंगे, बस उतना काफ़ी है आपके लिए। आप जो है ना अच्छा खासा नंबर स्कोर कर पाओगे, लगभग नाइन्टी प्लस ही रहोगे दोस्तों। एक भी प्रश्न छोड़ना नहीं है, सारे प्रश्न में कुछ ना कुछ आप बना के ज़रूर लिखना, ठीक है ना। प्रयास करना कि गलती ना हो, राइटिंग आपकी अच्छी होनी चाहिए। आर्थिक वस्तुओं के उत्पादन एवं सेवाओं में अमानवीय शक्ति के अधिकाधिक प्रयोग से संबंधित प्रक्रिया है न नगरीकरण, औद्योगिकीकरण, लौ-, लौकिकीकरण और संस्कृतकरण, ठीक है। नेक्स्ट है सामाजिक आंदोलन की विशेषता है। तो सामाजिक आंदोलन की विशेषता एक अकारण होते हैं, ये असंगठित होते हैं, इनमें कोई सुधार संभव नहीं है, ये संगठित होते हैं, ठीक है ना। अब आ जाते हैं तीन नंबर वाले प्रश्न की ओर। तीन नंबर वाले प्रश्न देखिए, उपनिवेशवाद क्या है? उपनिवेशवाद क्या है, इसको जरूर कम से कम आप आधे पेज से ज़्यादा, लगभग एक पेज का क्वेश्चन आप बना के लिखेंगे। लिंगानुपात को स्पष्ट कीजिए कि लिंगानुपात क्या है। जनसंख्या विस्फोट का अर्थ समझाइए तो, तो आप बढ़िया से बढ़िया शब्दों में बना कर लिख सकते हो। जनजाति की अर्जित विशेषताओं के आधार पर वर्गीकरण बताइए, यानी जनजाति की जो अर्जित होती है वो विशेषताएं क्या होती हैं उनका आपको वर्गीकरण बताना है। सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने और क्यों की? सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने और क्यों की? अगला है क्षेत्रवाद क्या है, इसको बढ़ावा देने वाले दो कारक बताइए। क्षेत्रवाद क्या है, इसको बढ़ावा देने वाले दोस्तों दो कारक बताइए। अगला है संस्कृतकरण को परिभाषित करें, यानी संस्कृतकरण क्या है इसको आपको परिभाषित करना है। नेक्स्ट है हरी क्रांति के दो नकारात्मक प्रभाव बताइए कि हरी क्रांति के दो नकारात्मक इफेक्ट क्या हैं। नेक्स्ट है औद्योगिक समाज की प्रमुख विशेषता बताइए। औद्योगिक समाज की दो विशेषताएं क्या होती हैं। वर्ग आधारित आंदोलन से आप क्या समझते हैं ये बताना है, ठीक है। फिर अगला देखिए, नेक्स्ट है भारत की जनजातियों की समस्या पर प्रकाश डालिए। अगला है जाति विषमता को दूर करने के लिए अपनाई गई नीतियों का वर्णन करें। नेक्स्ट है सांप्रदायवाद का अर्थ तथा प्रमुख कारण बताइए। अगला है प्रभु जाति से आप क्या समझते हैं। अगला है पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ बावन बानवे की विशेषता एवं महत्व बताइए। अगला है भूमंडलीयकरण तथा उदारीकरण में किस प्रकार भारतीय उद्योगों का प्रभावित किया है, ये आपको बताना है। ठीक है, ये छः छः नंबर वाले कम से कम डेढ़ पेज लिखना अनिवार्य है आपको, डेढ़ से दो पेज छः छः नंबर वाले, ठीक, और इसको एक पेज कम से कम। फिर है परियोजना कार्य का आयोजन चरण स्पष्ट समझाइए, अथवा या ये करिए फिर या तो सामाजिक शोध की सर्वेक्षण पद्धति की विवेचना कीजिए, या फिर ये भी कर सकते हैं। अट्ठाईस से भूमि सुधार के परिणामों की विवेचना कीजिए। ठीक, भूमि सुधार के परिणामों की क्या करना है, विवेचना। या फिर स्वतंत्रता के बाद भारत के ग्रामीण समाज में परिवर्तन को स्पष्ट कीजिए। और उनतीस महिलाओं के आंदोलन की समीक्षा कीजिए अथवा सामाजिक आंदोलन को परिभाषित करते हुए इसके प्रकारों की चर्चा कीजिए। यानी महिलाओं के आंदोलन की समीक्षा, इसमें इतना भी करना है प्यारे बच्चों। तो इस तरीके से हम इसे समझ सकते हैं। ठीक है, तो प्यारे बच्चों इस तरीके से अगर आप इस पूरे पेपर्स को तैयार करके जाते हो तो एग्जाम में अच्छा खासा आपका नंबर, मैंने कितना बताया, थर्टी परसेंट, और दो तीन वीडियो आपको बताएंगे। अगर ये सारे क्वेश्चन आपको तैयार कर लेंगे तो निश्चित रूप से एग्जाम में अच्छा खासा नंबर फोड़ के आओगे। तो दोस्तों इसी के साथ अगले वीडियो में आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।